हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल FANTASY TADKA में। सो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो तीसरा टी ट्वेंटी I खेला जाएगा स्कॉटलैंड टूर ऑफ यूएई, यानी UAE vs SCOTLAND के बीच में तीसरा और फाइनल टी ट्वेंटी I है। आपको बताना चाहूंगा अभी तक जो मैचेस दो खेले गए हैं उसमें एक मैच यूएई की टीम ने जीता है पहला, और दूसरा स्कॉटलैंड की टीम ने काफी लो टारगेट को डिफेंड करा है। तो इस मैच में कंफर्म है दोनों टीम में चेंजेस होंगे। जो लास्ट मैच Playing11 खेला था उसमें दो, दो, दो या तीन चेंज कंफर्म होने वाले हैं दोनों टीम्स में। वो चेंजेस क्या रहेंगे और वो क्यों होंगे सब कुछ मैं आपको बताने जाऊंगा, आ, बताने वाला हूं इस मैच में, और प्लीज़ आपने वीडियो को ध्यान से पूरा देखना है। सबसे पहले टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाओ, 20,700 से ज़्यादा आपको यहाँ पे जनता दिखेगी। किसी भी तरह का कोई भी न्यूज़ आता है या फिर टीम में मैं चेंजेस करता हूँ, ग्रैंड लीग का team, special team, PSL, WPL, सबका टीम आपको यहीं पे मिलता है। अब यहाँ पे ज्वाइन कैसे करना है, FANTASY TADKA95 आपने सर्च करना है या वीडियो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप ज्वाइन कर सकते हो। सेम उसी मैदान पे मैचेस खेला जाएगा जहां पे लास्ट के दो मैचेस खेले गए। तो ये जो मैदान है यहाँ पे ज़्यादा स्कोर नहीं बनेगा, मान के चलो 140-45 के आसपास स्कोर बनने वाला है। कोशिश करना ऑलराउंडर को ही सीवीसी बनाना जो बॉलिंग बैटिंग दोनों करता है, प्लस ज़्यादातर गेंदबाज यहाँ पे आपने रखने हैं क्योंकि 130, 35, 40 स्कोर हम एक्सपेक्ट यहाँ पे कर सकते हैं। ग्राउंड स्टैट्स अगर आप देखोगे तो 47 में जिसने चेज करा उसने जीता, 44 बैट फर्स्ट वाली टीम यहाँ पे विन करी है। एवरेज स्कोर 145 का है, ठीक है। अब 26 विकेटें पेसर्स को मिली हैं, 12 विकेटें यहाँ पे स्पिनर्स को मिली हैं। स्पिनर्स के मुकाबले पेसर्स यहाँ पे ज़्यादा विकेटें लेते हैं। बात कर लेते हैं UAE पॉसिबल Playing11, तो इनकी टीम में ना कम से कम तीन टीम, तीन चेंजेस यहाँ पे होने वाले हैं और बताऊंगा आपको क्या पॉसिबल Playing11 हो सकती है। हालांकि ये कंफर्म नहीं है। जो लास्ट Playing11 खेला गया था कल, आ, उसमें थोड़ा सा एक्सपीरियंस के हिसाब से मैंने जो चेंजेस करे हैं और काफ़ी थोड़ा बहुत रिसर्च करा है तो मुझे समझ में आया है कि यहाँ पे चेंजेस होने वाले हैं। और आपको बता दूं ये डू और डाई है दोनों टीम्स के लिए। आखिरी टी ट्वेंटी I है, जो टीम जीतेगी वही सीरीज जीतेगी। तो ओपन करेगा तानी सूरी जिन्होंने ठीक ठाक खेला है सीरीज में। बाकी मोहम्मद वासिम कैप्टनसी करने वाला, आर्यन लकरा, आलिशन सरफू, यहाँ तक तो मुझे लगता नहीं है कि कोई चेंजेस होगा। हाँ, नंबर 5 पे एक खिलाड़ी था आर नाम से, तो उसकी जगह यहाँ पे आसिफ खान आने वाला है जो कि एक्सपीरियंस प्लेयर है। बाकी बासिल हमीद है, अरफान अफजल खान है, अली नसीर इस मैच में खेल सकता है क्योंकि फिट बताया जा रहा है। अली नसीर ने लास्ट के दो मैच नहीं खेले हैं, बड़ा खिलाड़ी है, एक्सपीरियंस प्लेयर है, और क्यों नहीं खेला ये समझ से परे है, लेकिन अभी सुनने में आया कि इस मैच में ये खेलने वाला है। उसके बाद यहाँ पे जुनैद सिद्दीकी है, मोहम्मद जवादुल्लाह है, आकिफ राजा है।
जवादुल्ला भी नहीं खेला अभी तक, तगड़ा प्लेयर है ये भी, विकेट टेकर है। और मुझे लगता है कि यहाँ पे तीन चेंजेस होने वाले हैं। जो लास्ट मैच में खेली थी ना प्लेइंग इलेवन, उसमें तीन चेंजेस होंगे और दो तो मान के चलो लगभग कंफर्म हूँ मैं कि होने वाला है, ठीक है। अब इनके स्टैट देख लेते तो ताने सुरू ने लास्ट के तीन मैच में ठीक ठाक खेला है, पाँच सैंतीस दो। हालांकि अराविंद भी इनके पास है, अराविंद को भी टीम मौका दे सकती है। पांच मैच इन्होंने टी ट्वेंटी I खेले हैं, सत्तर रन उन्नीस का एवरेज है, एवरेज कुछ खास नहीं है और एक सैंतीस रन की पारी इनकी जरूर है। हालांकि इनका भी श्योरिटी नहीं है कि ये बंदा फिर से खेलेगा नहीं, क्योंकि यूएई को भी पता है कि ये मैच do और डाई है। और जो वी अराविंद नाम का लड़का है वो इससे फार बेटर है, तो हो सकता है उसको टीम मौका दे दे। मोहम्मद वासिम ने बढ़िया खेला लास्ट के तीन मैच में, अट्ठासठ सात एक रन की पारी है तो कैप्टन निकलेगा नहीं। बाकी टी ट्वेंटी I stat देखोगे तो सत्रह सौ आठ स्कोर कर चुका है, उनतालीस का इनका एवरेज है। बाकी दो मैच खेला उसमें पचहत्तर रन इनके नाम है। बाकी नंबर थ्री पे आर्यन लकरा आएगा, कुछ खास कर नहीं पा रहा है, लास्ट के तीन मैच में फ्लो भी रहा है। बाकी अलिसन रफू ने बढ़िया इनिंग खेली लास्ट के दोनों मैच, बत्तीस बत्तीस सॉरी पैंतीस और बत्तीस रन इन्होंने बनाए हैं। हेटवर्ड की बात करें तो दो मैच खेला, सतासठ रन है, तैंतीस का इनका एवरेज है, तो ठीक ठाक एवरेज है, बढ़िया खिलाड़ी है, एक्सपीरियंस भी अच्छा खासा है और यूएई टी ट्वेंटी में भी ये खेला था अगर आपको याद हो। नंबर पाँच पे आएगा आसिफ खान, अभी तक दो मैच खेला नहीं है लेकिन इस मैच में खेलने के चांस काफ़ी ज़्यादा हैं, चोपड़ा की जगह शायद ये खेल जाएगा। आसिफ खान की बात करें लास्ट के तीन मैच में आठ फिफ्टी फाइव जीरो रन की पारी इनकी रही है, हेडवर्ड खेला नहीं है और टी ट्वेंटी I में ठीक ठाक रिकॉर्ड है, उतना अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी चलो एक्सपीरियंस है इनके पास अच्छा खासा। बसिल हमीद पचास मैच बाईस विकेट, छः सौ सतासठ इनका रन है। बाकी लास्ट के तीन मैच अगर आप देखोगे तो लगातार विकेटें ले रहा है। इनफैक्ट ये सीवीसी का मटीरियल है और इसको वाइस कैप्टन बना के चलिएगा। दो मैच खेला, दो विकेट इनके नाम है, ठीक है, सॉरी चार विकेट इनके नाम है। बाकी आर्यन अफजल खान की बात करें, इन्होंने दो मैच खेला उसी में दो विकेटें हैं। लास्ट के तीन मैच की बात करें तो दो विकेटें ले चुका है, छब्बीस में इक्कीस विकेटें ये टोटल बंदा निकाल चुका है। नंबर आठ पे अली नसीर आएगा, हेटवर्ड ये नहीं खेला, उन्नीस में से पच्चीस विकेट इनके नाम है। देखो विकेट टेकर है, अच्छी खासी हिटिंग कर लेता है, तो मुझे पर्सनली लग रहा है कि इस मैच में अली नसीर को खेलना चाहिए क्योंकि फिट बताया जा रहा है, ठीक है। अब कितना फिट है, मैच के लिए अवेलेबल होगा नहीं होगा वो बात की बात है, लेकिन फिलहाल न्यूज़ यही मुझे मिली है। नंबर नाइन पे जुनैद सिद्दीकी आएगा, लगातार चार चार विकेटें लिए और लास्ट वीडियो मैंने आपको बोला था कि ये बंदा फिर से चार विकेट लेगा अगर बॉल फर्स्ट करेगा, तो आपने देखा जो मैंने बात वीडियो में बोली तो वही की। अगर ये बैट फर्स्ट करता है, यानी अगर पहले बॉलिंग नहीं करता है तो फिर ये चार विकेट शायद ना ले पाए, एक दो एक दो एक या दो विकेट फिर भी निकाल लेगा, क्योंकि जो विकेट है दुबई की वो बॉलिंग फ्रेंडली है।
तीन मैच खेला है, नौ विकेटें इनके नाम है, हेड टू हेड में रिकॉर्ड बढ़िया है, छियासठ विकेटें टोटल ले चुका है, उनंजा मैच इन्होंने टी ट्वेंटी I खेले हैं। नंबर आठ पे आएगा मोहम्मद जवादुल्ला, अभी तक खेला नहीं है लेकिन इनके भी कम बैक होने के चांस काफ़ी ज़्यादा है। कम बैक मतलब दोबारा एंट्री करने के टीम में, क्योंकि दो मैच नहीं खेला। थोड़ा सा मैं रिसर्च कर रहा था तो इनको थोड़ा सा सिकनेस की प्रॉब्लम है, यानी बुखार वगैरह का थोड़ा चल रहा है अभी। लास्ट के तीन मैच की बात करो, चार विकेट इनको मिली हैं, हेड टू हेड खेला नहीं है, पंद्रह में इक्कीस विकेट इनके नाम है। नंबर ग्यारह पे आएगा आफिक राजा, दो मैच में एक विकेट, लास्ट मैच में एक विकेट इनको मिला। पिटता बहुत है लेकिन विकेट एक आध निकाल लेता है। बाकी जुनैद सिद्दीकी, मोहम्मद जवैदुल्ला, आकिब राजा स्टार्टिंग में, डेथ में भी ये सब डालने वाले हैं। बात करते हैं स्कॉटलैंड की। इनकी टीम में ना लास्ट मैच में अगर आपने देखा होगा चार चेंजेस हुए थे मेरे भाई, लेकिन इस मैच में भी चेंजेस होने वाले हैं। वो क्या चेंजेस होंगे, क्योंकि स्कॉटलैंड के लिए ये मैच do और डाई है, दोनों के लिए डू और डाई है। एक एक मैच दोनों टीमें जीत चुकी हैं। तो ये नंबर थ्री टी ट्वेंटी I होगा जिसमें चार्ली टियर के साथ ओपन करेगा जॉर्ज मुंशी। ये टीयर नाम का लड़का लास्ट मैच में, टीयर नाम का लड़का लास्ट मैच में नंबर फोर पे बैट करा था, विकेट कीपर बैट्समैन है, अच्छा खासा प्लेयर है, लेकिन यहाँ पे ओपन कर सकता है क्योंकि जो उनका खिलाड़ी था वो बैक टू बैक जीरो करके टीम से बाहर हो जाएगा। ठीक है, नंबर थ्री पे ब्रैडन मैकमुलेन है, जॉर्ज मुंशी के साथ यहाँ पे टीयर ओपन करेगा। बाकी रिची बेरिंगटन लास्ट मैच नहीं खेल पाया क्योंकि इनको थोड़ा सा निगल था और निगल वो फिट हो जाता है, कोई ज़्यादा बड़ी इंजरी होती नहीं है। बाकी रिची बेरिंगटन इस मैच में खेलने वाला कम बैक करेगा मेरे भाई। बाकी मैथ्यू क्रॉस है, जैक जार्विस है, माइकल एस्क है, जेम्स डिक्सन है, बढ़िया खेला था। मार्क वाट इस मैच में फिर से वापसी कर सकता है, सफियान शरीफ इस मैच में वापसी कर सकता है। बाकी गेविन मेन या फिर करी में से कोई एक यहाँ पे खेलने वाला है। अब स्कॉटलैंड प्लेयर स्टैट्स की देख लेते हैं बात। यहाँ पे चार्ली डीन ने ठीक ठाक खेला हुआ है, लास्ट के तीन मैच सोलह बाईस नोट आउट एक इन्होंने बनाया। बाकी छब्बीस पचहत्तर बीस रन बनाए जॉर्ज मुंशी ने, हेड टू हेड एक में सोलह अपना टीयर ने बनाया। बाकी चार में दो सौ अट्ठाईस रन, छिहत्तर का एवरेज मुंशी का है और मुंशी इंपॉर्टेंट रहेगा मेरे भाई, तगड़ा खिलाड़ी है। नंबर थ्री पे ब्रैडन मैकमुलेन आएगा, बॉलिंग पता नहीं क्यों नहीं कर रहा है लेकिन प्लेयर बहुत अच्छा है, क्वालिटी इनके पास बहुत ज़्यादा है। स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग तो आपने इनको रखना ही रखना है क्योंकि ये कभी भी अच्छा खासा परफॉर्म कर सकता है। आठ मैच का एक्सपीरियंस इनके पास है, तीस का एवरेज से इन्होंने दो सौ चौदह स्कोर करा है, एक विकेट इनको मिला है टी ट्वेंटी I में। बाकी रिची विरिंगटन की बात करें, एक्सपीरियंस खिलाड़ी है स्कॉटलैंड की तरफ से, काफ़ी दिनों से इन्होंने क्रिकेट खेल रहा है ये। बाकी पचासी मैच का एक्सपीरियंस है, लगभग 2000 से ज़्यादा इनका स्कोर है, बत्तीस का एवरेज है, अट्ठाईस विकेटें भी ले चुका है। लास्ट के तीन मैच में बढ़िया खेला, लास्ट मैच नहीं खेल पाया क्योंकि इनको हल्का सा निगल था और वो निगल फिट हो चुका है और इस मैच में अवेलेबल होगा सिलेक्शन के लिए। बाकी तीन मैच में इकहत्तर रन इन्होंने बनाए हैं।
पांचवें नंबर पे आएगा मैथ्यू क्रॉस। मैथ्यू क्रॉस की बात कर लेते हैं तो इनका भी ठीक ठाक ही रिकॉर्ड है। टी ट्वेंटी I में जब ये ओपन करता है तो बढ़िया खेलता है। ओपन इस मैच में भी कर सकता है, लेकिन चांस कम है क्योंकि टीयर्स ने ठीक ठाक खेला हुआ है ओपनिंग में। पैंतीस नौ तीस रन, एक हज़ार तिरासी, तेईस का एवरेज। बाकी जैक जार्विस ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करा है लास्ट के तीन मैच में, बॉलिंग बैटिंग दोनों करता है। कैप्टन का मटेरियल फिर से रहेगा, इस मैच में भी इनके परफॉर्म करने के चांसेस रहेंगे। दो मैच में चार विकेटें, दो में चार विकेटें टोटल ले चुका है, हेड टू हेड में रिकॉर्ड बढ़िया है। नंबर सात पे माइकल लेस्क आएगा, जिनका अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे तो काफी लाजवाब रहता है नॉर्मली, लेकिन उतना कंसिस्टेंट परफॉर्मर ये नहीं है, ठीक है। लेकिन लेना पड़ेगा क्योंकि आजकल बॉलिंग बैटिंग दोनों कर रहा है और बैटिंग आने के भी चांस पूरे पूरे रहते हैं इनके। जेम्स डिक्सन ने लास्ट मैच खेला, पंद्रह रन बैटिंग से एक विकेट इनको मिला। नंबर नाइन पे मार्क वाट आएगा, जो कि लास्ट मैच मिस आउट हुआ था, इस मैच में फिर से बैक होने वाला है। चार में छह विकेट इनके नाम है, चार में आठ विकेट सफियान शरीफ है। जो भी ये दोनों खिलाड़ी लास्ट मैच नहीं खेले थे, याद रखना, दोनों की वापसी होना लगभग कंफर्म है। ग्यारह नंबर पे आएगा गेविन मेन, एक मैच खेला उसमें एक विकेट इनके नाम है। स्टार्टिंग के ओवर सफियान शरीफ डालेगा, डेथ में Safyaan Sharif, Jack Jarvis, Gavin Main वगैरह डालने वाले हैं। देखो टॉप थ्री ग्रैंड लीग कैप्टन की बात करें, पहला रहेगा अलीशान सरफू, तगड़ा प्लेयर है, बहुत अच्छा खिलाड़ी है और इनको आपने सीधा ग्रैंड लीग में सी बनाना है। दूसरा खिलाड़ी रहेगा ब्रैडन मैकमुलेन। अब देखो मैकमुलेन अभी तक फ्लॉप रहा है लास्ट के दोनों मैचेस में, लेकिन फिर भी डायरेक्ट कैप्टन बनाने की सलाह दूंगा। अगर जरा सा भी बैटिंग ट्रैक मिलता है तो ये बंदा तगड़ा इनिंग खेल जाएगा, बता रहा हूं मैं। तो आप इसको कैप्टन बना के चलिएगा ग्रैंड लीग टीम में। तीसरा जो ऑप्शन रहेगा वो रहेगा वसील हमीद। दुनिया ले रही है लेकिन सीवीसी कोई नहीं बना रहा है, डायरेक्ट आप कैप्टन ट्राई कर सकते हो क्योंकि नंबर सिक्स या सेवन में बैट कर रहा है और अच्छा खासा खिलाड़ी माना जाता है, टी ट्वेंटी का ठीक ठाक प्लेयर है। मतलब आजकल तो चार ओवर कर रहा है, बेसिकली चार ओवर करता नहीं है, लेकिन अभी रेगुलर कई दिनों से ये रेगुलर चार चार ओवर कर रहा है टी ट्वेंटी में। सेव की बात करें वसील मोहम्मद वासिम, जुनैद सिद्दीकी, जैक जार्विस। जैक जार्विस को मैं जरूर मेंशन करूंगा सेव सीवीसी में, क्योंकि नंबर सिक्स सेवन में बैट कर रहा है, चार ओवर कर रहा है, विकेट टेकर भी है और अच्छा खिलाड़ी है। तो चलो अब टीम बनाते हैं, क्या हमारी टीम इस मैच की बनने वाली है। सो गाइस यहाँ पे टीम दिखाने से पहले, टीम बनाने से पहले आपको ले चलता हूँ टेलीग्राम पे। अगर आप टेलीग्राम पे नहीं हो तो फटाफट से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, क्योंकि इसी टेलीग्राम चैनल पे आपको मेरा फाइनल टीम देखने को मिलने वाला है। किसी भी तरह का कोई भी इंजरी अपडेट होता है या फिर कुछ भी टीम में मैं चेंजेस करता हूँ, जीएल का टीम, डब्ल्यूपीएल, पीएसएल वगैरह का टीम और उन मैचेस का टीम जिसका मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ, सब टीम आपको मिलता है टेलीग्राम पे। अब यहाँ पे ज्वाइन कैसे करना है, वीडियो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो या फिर सर्च कर सकते हो FANTASY TADKA95, ये सर्च करोगे तो लगभग बीस हज़ार सात सौ से ऊपर जनता वाला आपको टेलीग्राम चैनल दिखेगा, इसी को आपने ज्वाइन करना है, ठीक है। तो चलो फटाफट से टीम बनाते हैं, क्या इस मैच का टीम बनने वाला है।
सो गाइस देखिए यहाँ पे मैंने टीम बनाया हुआ है। दरअसल इस टीम में चेंजेस होंगे, ये टीम कंफर्म नहीं है। चेंजेस कब होंगे? जब जो मैंने प्लेइंग इलेवन आपको बताया है, अगर वही प्लेइंग इलेवन खेलता है तो फिर मैं टीम में चेंजेस जरूर करूंगा, क्योंकि उसमें अगर आप देखोगे तो अली नसीर को मैंने लिया हुआ है प्लेइंग इलेवन में, और भी दो तीन खिलाड़ी लिए हुए हैं, सफियान शरीफ वगैरह। तो अभी के लिए ये जो टीम है, ये टीम है लास्ट मैच को देखते हुए अगर लास्ट वाला ही प्लेइंग इलेवन खेलता है, जिसके चांस काफ़ी कम है, अगर वही खेलता है फिर भी, तो मैं सेम इसी टीम से जाऊंगा। अब बसिल हमीद यहाँ पे नंबर सिक्स या सेवन पे बैट कर रहा है, दो विकेट हर मैच में निकाल रहा है, बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेता है, इसलिए मेरा वीसी वो रहेगा। जैक जारविस यहाँ पे नंबर सिक्स पे बैट करने वाला है, फिर से तीन चार विकेटें निकाल सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। लास्ट वीडियो मैंने आपको साफ साफ बोला था कि अगर पहले बॉलिंग करता है यहाँ पे यूएई तो जुनैद सिद्दीकी को फिर से कैप्टन आप ट्राई कर सकते हो। देखो इस मैच में ये तो कंफर्म है स्कॉटलैंड की टीम का बैटिंग ऑर्डर चेंज होगा। जो एक लड़का था बैक टू बैक जीरो कर रहा था वो बाहर हो जाएगा टीम से, उसका तो लगभग मैं कंफर्म हूँ। अब वो बाहर होगा तो मैथ्यू क्रॉस या फिर टीयर्स में से कोई एक यहाँ पे ओपन करने वाला है, या तो टीयर ओपन करेगा या फिर मैथ्यू क्रॉस ओपन करेगा। कौन करेगा ये मुझे नहीं पता। हालांकि ऑफिशियली अगर देखा जाता है काफ़ी जो रिसेंटली मैचेस हुए हैं स्कॉटलैंड के, वहाँ पे ओडीआई क्रिकेट में स्पेशली मैथ्यू क्रॉस ने ओपन किया हुआ है काफ़ी बार, तो वो बंदा भी कर सकता है। एक टी नाम का लड़का है टी सूरी, उसको मैंने फ़िलहाल ड्रॉप किया टीम से, उसको मैं अपने रिस्क पे ड्रॉप करा है। हालांकि आफ्टर टॉस उसको मैं टीम में रख सकता हूँ, लेकिन वो उसी कंडीशन में रखूंगा अगर इसका बैटिंग ऑर्डर नीचे होता है। अगर ये बंदा फिर से ओपन करता है, मतलब ओपन इसने लास्ट मैच में नहीं करा था, I think number three या फोर पे आया था, अगर ये ओपन नहीं करता है तो मैं इसको ड्रॉप कर दूंगा टीम से, ठीक है। ये बात अपने दिमाग में रखिएगा। बाकी बैट्समैन की बात करें तो जॉर्ज मुंशी, सरफू, वासिम, ब्रेड, मैक मुले ने चारों को तो आपने रखना है, चारों आपको फैंटेसी पॉइंट इस मैच में देने वाले हैं। बात कर लेते हैं ऑलराउंडर डिपार्टमेंट, तो यहाँ पे माइकल लेस्क, वासिल हमीद, अफजल खान ये सब भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। हालांकि इस मैच में अगर अली नसीर खेल जाता है कंफर्म तो उसको मैं कहीं ना कहीं एडजस्ट करके लूंगा, चाहे उसके लिए मुझे अफजल खान को ही क्यों ना निकालना पड़े, ठीक है। बाकी जुनैद सिद्दीकी डिफ़ॉल्ट प्लेयर है, हर कोई बंदा इसको लेने वाला है, तो इसको निकालने की गलती मत करिएगा। बाकी यार डिक्सन मेरा ट्रम्प प्लेयर है, डिक्सन की प्लेस पे अली नसीर या फिर सफियान शरीफ वगैरह को मैं ट्राई कर सकता हूँ, ये बात दिमाग में रखिएगा। इस मैच में कांटेदार ये मैच होने वाला है और कोई भी टीम इस मैच की विजेता बन सकती है। और आपको मैं एक चीज़ बता दूं, अगर दोनों टीम्स में चेंजेस हुए जो मैंने आपको प्लेइंग इलेवन में बताए हैं तो फिर मैच बहुत कांटेदार होगा। अगर एक ही टीम में चेंजेस हुआ, जहाँ मान लो स्कॉटलैंड की टीम में तीन चार खिलाड़ी वापस आते हैं उनके बड़े प्लेयर, तो फिर स्कॉटलैंड का पलड़ा भारी रहेगा इस मैच को जीतने का। तो प्लेइंग इलेवन पे ही डिसाइड हो पाएगा कि इस मैच की विजेता टीम कौन है। तो जिस टीम के मैं छः या सात खिलाड़ी लूँगा, समझ लेना वही टीम इस मैच की विजेता है, ये बात आपको मैं पहले बता देता हूँ। यानी अगर मान लो मैंने यूएई के छः खिलाड़ी लिए तो समझो यूएई जीतने वाला है, अगर स्कॉटलैंड के मैंने छः खिलाड़ी लिए तो समझो स्कॉटलैंड इस मैच की विजेता रहेगी, वहीं से अपना विनर आप प्रेडिक्ट कर सकते हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिए अपना। इस मैच में दबा के इन्वेस्ट करिए, बहुत तगड़ा मैच रहेगा ये।